हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। बारिश का मौसम आ चुका है तो आज हम बनाएंगे क्रिस्पी टेस्टी सूजी का एक यूनिक पकोड़े की रेसिपी। इस टेस्टी पकोड़े को चाय के साथ ज़रूर से एंजॉय करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक बाउल के करीब सूजी ले लेंगे। अब हम एक medium bowl के करीब दही ऐड कर देंगे। सभी को अच्छे से मिक्स दे देंगे। नॉर्मल पकौड़े आपने ज़रूर से ट्राई किए होंगे, लेकिन इस पकोड़े को खाने के बाद आप इसे बार-बार खाना पसंद करेंगे, एज ये इतना यमी बनता है। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते हुए एक थिक सा सूजी का बैटर रेडी कर लेंगे। कंसिस्टेंसी आपको ऐसे ही रखनी है। अब हम ढक कर सूजी को 10 मिनट रेस्ट होने देंगे। 10 मिनट हो गए हैं। अब हम एक बारीक चॉप्ड प्याज ऐड कर देंगे। एक ग्रेट किया हुआ गाजर ऐड कर देंगे। लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट ऐड कर देंगे। नमक स्वाद के अनुसार ऐड कर देंगे। एक चौथाई टीस्पून काली मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। अब हम बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और सभी को अच्छे से मिक्स दे देंगे। आप अपने पसंद के कोई भी सब्जी जैसे कॉर्न, कैप्सिकम, पत्ता गोभी, फूल गोभी इस पकोड़े में ऐड कर सकते हैं। जो भी घर में अवेलेबल सब्जी है आप इस्तेमाल करके इस पकोड़े को बना सकते हैं। अब हम एक चौथाई यानी कि पिंच ऑफ baking soda यानी कि खाने का सोडा ऐड कर देंगे। बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड करके मिक्स कर लेंगे। इससे आपके पकोड़े एकदम क्रिस्पी बनेंगे। कटी हुई धनिया पत्ती ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पकोड़े का मिक्सचर रेडी है। अब हम पकोड़े उतार लेते हैं। तेल को अच्छे से गरम कर लिया है। अब हम स्पून की हेल्प से या फिर हाथों की मदद से पकोड़े को तेल में ऐड कर देंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसी ही यूनिक रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें और अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक एंड दोस्तों में शेयर ज़रूर से करें। अब हम मीडियम टू लो फ्लेम पर पलटते हुए क्रिस्पी एंड गोल्डन ब्राउन होने तक पकोड़े को तल लेंगे। इस पकोड़े को आप चाय के साथ या फिर चटनी या सॉस के साथ एंजॉय करें।
इंग्रेडिएंट की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। पकोड़े फ्राई होकर रेडी है, निकाल कर गर्मा-गर्म सर्व कर लें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करें। Thank you so much for watching this video.